Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छे कुछ झंडे गाड़ सको। ठीक है, तो लास्ट क्लास में अपन लोगों ने Mammalia खत्म कर लिया था। Mammalia बहुत सारे लोगों ने वो वीडियो देखा। I hope कि Mammalia आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं समझ में आया है तो उसका भी हम लोग पांच मिनट दस मिनट एक क्विक रिविजन लेंगे। उसके बाद हम लोग बाबा जी की बूटी पियेंगे और पी के मदमस्त हो जाएंगे, जो कि है NCERT बूटी, क्योंकि छोड़ना नहीं है। जब तक एग्जाम में अपीयर नहीं हो जाते तब तक NCERT का एक एक लाइन अपन लोग पढ़ेंगे। तो शुरू कर लेते हैं। पहले अपन लोग क्या, एक बार क्विक रिवीजन, NCERT तो अपन लोग पढ़ेंगे ही, कोई टेंशन परेशानी है नहीं, पर एक बार Mammalia, class Mammalia यहाँ से शुरू किया था। ठीक है, बहुत सुंदर एक हाथी का मैंने जो है तो इमेज लगाया था। उसके बाद जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स अपन कुछ भी नहीं देखेंगे, सीधे सीधे जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स एक बार रिवीजन ले रहे हैं हम लोग, पूरा नहीं पढ़ रहे। ठीक है, बताइए कोई भी मैमल्स जो होता है वो क्या क्या दे सकता है? क्या मैमल अंडे दे सकता है? सोचो, दिमाग लगाओ, अरे बोलो ना, दे सकता है कि नहीं दे सकता अंडे? अरे दे क्यों नहीं दे सकता है, अंडे दे सकता है। आप लोगों ने स्पाइनी एंटीटर्स इन सब के बारे में नहीं पढ़ा क्या? आप लोगों ने एकिडना के बारे में नहीं पढ़ा? डकबिल प्लेटिपस के बारे में नहीं पढ़ा क्या? तो ये जो होते हैं ये प्रोटोथीरियंस होते हैं, it is a sub class of the class Mammalia. ठीक है, तो वो अंडे दे सकते हैं। आप लोगों ने पढ़ा कैंगरूज के बारे में, जिसमें उसमें भी एक अलग टाइप का ही रिप्रोडक्शन तो नहीं कह सकते, पर फिर भी फीडिंग जो है उनमें फीडिंग टाइम ज्यादा होता है, जबकि गेस्टेशन पीरियड जेस्टेशन पीरियड कम होता है। मतलब माँ अपने पेट में बच्चे को कम समय तक रखती है, पर वो अपने पाउच के अंदर बच्चे को ज्यादा समय तक रखती है ताकि वो बच्चे को फीड करा सके। ठीक है, तो उनके में फीडिंग समय ज्यादा होता है, जबकि गेस्टेशन पीरियड जो होता है कैंगरू का कम होता है। It is came into the infra class of the class Mammalia, which is called as marsupials. Okay, अभी मैं आपको क्लासिफिकेशन समझाऊंगी। ओके, उसके बाद ये बच्चे भी दे सकते हैं, जैसे ह्यूमन बींग्स हो गए, बंदर हो गए, एप्स हो गए, गोरिल्ला हो गए, चिंपैंजी हो गया, हाथी हो गया, घोड़ा हो गया, ये सब क्या देते हैं? ये सब बच्चे ही तो देते हैं। तो इसका मतलब वीवी पैरस भी हो सकते हैं। मतलब देने जो है वो अंडा दे दो, पाउच में रख लो, बच्चों को दे दो। तो जो बच्चे देते हैं जनरली वो प्लेसेंटा बनाते हैं, और जो भी प्लेसेंटा बनाता है उन्हें हम यूथीरियंस कहते हैं। जो क्लासिफिकेशन हुआ है वो एक्चुअली थीरिया के ही बेसिस पे हुआ है। Theria means formation of placenta. The organism who are making the true placenta बच्चा लोग, they are called as eutherians. ठीक है, आगे चलें, कैसे होंगे ये बताइए। एवीज से हम लोगों ने क्या पढ़ना शुरू कर दिया है? हम लोगों ने पढ़ना शुरू कर दिया है दे आर वार्म ब्लडेड। तो अगर एवीज वार्म ब्लडेड है तो तुम कोल्ड ब्लडेड तो होने का कोई चांस ही नहीं है। तो ये भी कैसे होते हैं? वार्म ब्लडेड। हम लोग भी वार्म ब्लडेड ही हैं। तो हम लोग बुखार कैसे नापते हैं बताओ मुझे? बुखार थर्मामीटर घुसेड़ लेते हैं मुंह में, और अगर 37 से ज्यादा टेम्परेचर आया मतलब बुखार है हम लोगों को, यही बोलते हो ना। तो we are warm blooded. Now habitat कहाँ कहाँ रह सकते हैं बताओ तुम मुझे? बहुत सारे मैमल्स ऐसे होते हैं जो पानी में रहते हैं, जैसे वेल, जंगल में रहते हैं, हाथी, घोड़ा, शेर। ठीक है, घर में रहते हैं जैसे इंसान, घर में चूहा वगैरह भी रहते हैं, तो कॉस्मोपॉलिटन है, यूबिक्यूटस है, कहीं भी रह सकते हैं। Body head neck trunk tail में डिवाइड रहती है। अब अपन एक एक सिस्टम के बारे में बच्चों लोग डील कर रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले मैंने आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम यहाँ पे बताया था। रेस्पिरेशन के लिए हम लोगों के पास होता है क्या, हम लोगों के पास होता है दैट लंग्स, ठीक है। We have two lungs, well developed lungs, कोई टेंशन नहीं है। और हमारे पास होता है बेटा डायफ्राम। क्या होता है? डायफ्राम। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, शायद मैंने लास्ट क्लास में आपको बताई भी थी कि diaphragm is one of the most important thing I ever seen, क्योंकि ये जो है ना, ये क्लासिफाई करती है। क्या करती है बेटा? क्लासिफाई करती है। डायफ्राम मैमल्स के अलावा किसी और के पास नहीं होता। ये डायफ्राम जो है बाकी क्लास के ऑर्गेनिज्म से मैमल्स को अलग करता है। डायफ्राम ऊपर वाली बॉडी का एरिया और नीचे वाली बॉडी का एरिया को अलग करता है। वी हैव रेस्पिरेटरी सिस्टम के पार्ट्स देखें तो नॉस्ट्रिल है, नेजल पैसेज है, ट्रैकिया है, ब्रोंकस है, ब्रोंकियोल है, एल्वियोलाई है, लंग्स है, डायफ्राम है, रिब्स है। ये सारे जो होते हैं ये रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं। पूरा मैकेनिज्म रेस्पिरेटरी सिस्टम चैप्टर पहला जो पढ़ाया है उसमें मिल जाएगा, जाके पढ़ना। नाउ ये सिस्टम, ये तो मैंने हड्डियों का वो बताया। अपन जो है ग्लैंड से पहले अपन जो है बेबी मेरे ख्याल से लास्ट टाइम ग्लैंड छूट गई थी, इसलिए मैं आपको और बता देती हूँ। डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है उसमें एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट होती है। We have mouth, we have anus. But अगर आप प्रोटोथीरियंस की, मैं पूरा देखो कितने अच्छे से बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन कर रही हूँ ताकि मैं बूटी को अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ, ठीक है। तो we have mouth, we have anus, पर अगर आप प्रोटोथीरियंस की बात करोगे बेटा तो उनके में क्लोएका होता है, इसीलिए वो प्रोटोथीरियन कहलाते हैं, ठीक है। ग्लैंड्स की बात कर लेते हैं। Human beings have so many glands. डर लग रहा है तो पसीना आएगा, ऑयल uh, आता है, पिंपल्स होते हैं ना कि नहीं होते? पिंपल्स होते हैं, क्यों होते हैं? क्योंकि ऑयल बहुत ज्यादा निकलता है। तो we have so many glands into our body like sweat gland, oil gland. Oil gland को ही सीबेशियस ग्लैंड कहते हैं एक्चुअली, ये दोनों सेम है, ओके। तो oil gland is sebaceous gland, कोई टेंशन नहीं लेना, ठीक है। तो ये दोनों सेम चीज होती हैं। Now mammary gland, mammary gland की उपस्थिति की वजह से ही मैमल्स को मैमल कहा जाता है, समझे नहीं समझे? ये भी मैंने आपको बताया था कि प्रोटोथीरियंस जो होते हैं उनके में मेल और फीमेल क्या होते हैं, ये दोनों ही एक्टिव रहते हैं। इस प्रोसेस को हम गायनेकोमेस्टिया कहते हैं। हालांकि उनके पास फीड कराने के लिए निपल्स नहीं होते, दे कैन जो है उसके जो यंग वंस रहते हैं they can lick the milk from the skin, ठीक है। नाउ मेमोरी ग्लैंड जो है ह्यूमन बींग्स के पास दोनों के पास है, पर फीमेल के पास एक्टिव रहती है, मेल के पास एक्टिव नहीं रहती।
आगे बढ़े, बताओ मुझे, तुम लोग मुझे बताओ, हालांकि एक्सोस्केलेटन का बॉडी में एज सच कोई बहुत ज्यादा रोल नहीं है, पहले रोल हुआ करता था, आदि मानव कपड़े नहीं पहनते थे बेटा, ठीक है। अब कपड़े नहीं पहनेंगे तो कुछ ना कुछ तो सुरक्षा के लिए चाहिए कि नहीं चाहिए। तो शरीर के जो बाल हुआ करते थे वो बड़े ही काम के आते थे, ठंडी वंडी से बचाते थे उनको। कपड़े पहनते नहीं थे तो क्या करेंगे। आजकल क्या है, अपन लोग ठंडी होती है तो देर दनादन जैकेट पहन लेते हैं, गर्मी होती है जो है तो कम कपड़े पहनने लगते हैं, हैं? और लड़कियां तो हैं जो तो फिर वैक्सिंग वैक्सिंग करा लेती हैं, कोई टेंशन नहीं है। तो आजकल बाल का शरीर में इतना कोई महत्व रह नहीं गया, पर फिर भी ये घने मुलायम काले बाल, खिले खिले घुंघराले बाल, ये जो देखते हैं आप लोग, एक्चुअली ये बॉडी में है कि नहीं है, जो हमको बताता है कि हम कोई भगवान ने हमको नहीं भेजा है, एक्चुअली जो है हम लोग सब गोरिल्ला वोरिल्ला की ही प्रजाति हैं। तो अगली बार कोई तुम्हें बोले ए बंदर, तो टेंशन नहीं लेना, वो सब अपने घर वाले ही हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत सारे गायों में अपने हॉर्न्स देखे होंगे, सींग देखे होंगे, उनके पास खुर देखा होगा, अपने पास नाखून है, बाल है, स्किन है। तो कुल मिला के एक्सोस्केलेटन के नाम पर भी मैमल्स के पास बहुत सारी चीजें होती हैं। स्पाइनी एंटीटर्स के पास कांटे होते हैं, ठीक है। टीथ देखिए, टीथ जो है आप लोगों ने क्रोकोडाइल से थीकोडॉन्ट शुरू कर दिया था। एवीज में तो दांत होते नहीं because modified into the beaks. We have thecodont, एक घुसा कोई मार दे आपको तो आसानी से दांत हिलेगा नहीं, टूट गया है मतलब घुसा बहुत जोर से लगा हुआ है, ठीक है। तो थीकोडॉन्ट टीथ होते हैं, सॉकेट में अच्छे से फंसे हुए रहते हैं, कोई टेंशन नहीं है, पर बहुत सारों के पास एक्रोडॉन्ट भी होते हैं, ठीक है। हेट्रोडॉन्ट होते हैं, बहुत सारे टाइप के होते हैं। डाइफायोडॉन्ट जीवन में दो बार आते हैं, कई में बहुत सारे बार भी आते हैं। टीथ जो होते हैं चार प्रकार के हो सकते हैं, incisors, canine, premolars and molars. आगे बढ़े, देखिए रेस्पिरेशन में बता दिया था लेरिंग्स। जैसे कि बर्ड्स में आप लोगों ने सिरिंग्स पढ़ा था, वैसे ही ह्यूमन बीइंग में चड़चड़ाने के लिए, बोलने के लिए, पचपचाने के लिए क्या पाया जाता है बच्चों? लेरिंग्स पाया जाता है। सर्कुलेटरी सिस्टम, टेंशन लेना ही नहीं है, सर्कुलेटरी सिस्टम आप टेंशन बिल्कुल मत लो। एविस से फोर किंग फोर चैम्बर हार्ट शुरू हो गया है और हमारे में भी फोर चैम्बर हार्ट रहेगा। फोर चैम्बर हार्ट कैसे काम करता है मेरे लल्ला, तो आप जाके देखो सर्कुलेटरी सिस्टम भयंकर तरीके से पढ़ाया हुआ है मैंने, ठीक है। सो फोर चैम्बर हार्ट होता है, हमारी आरबीसी होती है, कुछ में न्यूक्लिएटेड होती है जैसे कैमल और लामा, जबकि हम लोगों में नहीं होती। एंडोस्केलेटन बताइए मुझे कैसा होगा, क्या है तुम्हारे शरीर के अंदर बताओ मुझे, हड्डियां हैं कि नहीं है? वैसे इनके पास भी हड्डियां होती है। नाउ डाइकॉन्डाइलिक स्कल होता है, ठीक है, तो ऐसे दो प्रोसेस निकले रहते हैं जाके वर्टिब्रल कॉलम से फंस जाते हैं। गर्दन आपकी भयंकर मूवेबल है, आपके पास जो है वर्टिब्रीज बहुत अच्छी टाइप की हैं। You have seven cervical vertebrae, you have twelve thoracic vertebrae, you have five lumbar vertebrae and you have sacral and coccygeal vertebrae one one which are one होती है कि दे आर फ्यूज्ड, ठीक है, समझ में आई बात। तो गर्दन हिलती नहीं, यस नो, तो पहली वर्टिब्री होती है एटलस और एक्सिस जो आपको यस और नो करवाने में मदद करती हैं। कुल मिला के स्केलेटल सिस्टम में पढ़ना है, मैं तो अभी बता रही हूँ कि we have well developed vertebral column जो आपकी बॉडी को शेप देता है, ठीक है।
Now excretory system की बात करें, we have well developed two kidneys. Okay, we have well developed two kidneys. Kidneys का पूरा फंक्शन एक्सक्रीटरी सिस्टम में पढ़ाया गया है, आप देख सकते हो। We have metanephric kidney abdominal cavity में नीचे की ओर पाई जाती हैं। Metanephric kidneys are well developed kidneys, please always remember this. Now nervous system बहुत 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 इंपॉर्टेंट है सांबा। देखो नर्वस सिस्टम में सेरिब्रम और cerebellum. Cerebrum is the part of what? Cerebrum is the part of forebrain, cerebellum is the part of hindbrain. It is the छोटा ब्रेन, छोटा दिमाग, ठीक है। लोग कहते हैं अरे छोटा दिमाग में नहीं मारो नहीं तो बेचारा बच्चा जो है पागल हो जाएगा। तो सेरिबेलम is the छोटा दिमाग, ठीक है, और cerebrum is the main part of the brain, it is the largest part of the brain. Cerebrum जो होता है ये मैंने कल भी आपको बताया था कि इसके दो पार्ट होते हैं, बीच में ये कार्पस कैलोसम से जुड़ा होता है which is a group of axons. मैंने टिश्यूज बताया बट एक्सॉन्स भी सेल ही हैं, ठीक है। तो सेल्स का ग्रुप तो टिश्यू होगा ना, तो यहाँ पे बहुत सारे एक्सॉन्स होते हैं जो कि दो सेरिब्रल, एक राइट और लेफ्ट को जोड़ने का काम करते हैं। <coughs> We have highly developed brain, okay, हमारे पास हाईली डेवलप्ड ब्रेन होता है, मतलब हम सोच सकते हैं कि हमें क्या करना है, हमें क्या बोलना है, हमें क्या नहीं बोलना है, किसको मारना है, किसको लताड़ना है, किसको धक्का देना है, किसका खून करना है, हमारे सेंस में रहता है। और अगर नहीं है तो हम पागल हैं बेटा, ठीक है। तो हमारा जो ब्रेन होता है वो हाईली डेवलप्ड रहता है। सेरिब्रम और सेरिबेलम ये ब्रेन के दो पार्ट होते हैं, जो कि सेरिबेलम पॉस्चर को मेंटेन करता है, सेरिब्रम जो है बैलेंसिंग करता है। सेंसरी ऑर्गन के नाम से क्रेनियल नर्व्स जो है रेप्टाइल्स के पास, एव्स के पास और तुम्हारे पास, सबके पास ट्वेल्व पेयर होती हैं, ठीक है। उसके बाद सेंसरी ऑर्गन के नाम पर हमारे पास आईज होती हैं, सेंसरी ऑर्गन के नाम पर हमारे पास जो है ईयर होता है, ईयर पिन्ना होता है, but we don't have functional ear pinna. बहुत सारे लोग ईयर पिन्ना को ऐसे ऐसे मूव कर सकते हैं, पर हमारे पास फंक्शनल ईयर पिन्ना मसल्स नहीं होती हैं। ये चीज याद रखना बेटा, ध्यान से सुन रहे हो ना, ठीक। तो we have ear pinna but we don't have functional muscles on the ear pinna, please always remember this, ठीक है। तो हम अपना ईयर पिन्ना कभी भी नहीं हिला सकते, ठीक है। अब हाथी को देखो कितने बड़े बड़े ईयर पिन्ना रहते हैं, ओके। सो हाथी का ईयर पिन्ना जो होता है ये इनको गर्मी भी प्रोवाइड करता है, क्योंकि उसमें बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं, ठीक है। तो रेगुलेशन ऑफ टेम्परेचर करता है हाथी का ear pinna, okay. Now we have three bones in the mammals की बात करें, मैलियस, इंकस और स्टेपिस, ये तीन बोन्स होती हैं, ठीक है, हैम, हैमर, एनविल और स्टिरप शेप की। नाउ सेक्सेस, सेक्सेस जो होते हैं यूनिसेक्सुअल होते हैं, मेल और फीमेल आपको आसानी से दिख जाएंगे। कॉपुलेटरी ऑर्गन के नाम पर we have penis but Prototheria don't have the penis, ठीक है। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, एग्स जो होते हैं वो यूटेरस में डेवलप होते हैं।
We are amniotes, so we can make the chorion, amnion, allantois and yolk sac membrane, which is the embryonic membrane which present outside the embryo, which gives the nutrition to the embryo, which helps in the excretion of the embryo, which give the protection to the embryo, which provide the development of the embryo. Ultimately, it is the uh, helping membranes of the embryo, and we have all four membranes around the embryo like chorion, amnion, allantois and yolk sac. You can easily study about this into the reproductive system of the uh, human beings class 12th. ठीक है? Now, so this is the images of the male and female reproductive system respectively. Now, let's talk about the classes. थोड़ा सा क्लासिफिकेशन बात कर लेते हैं। यहाँ पर मैं क्लासिफिकेशन बात बना देती हूँ तो थोड़ा सा आपको समझ में आ जाएगा। देखिए, मैमल्स जो होते हैं, ध्यान से समझेंगे सब लोग। ओके, मैमल्स को, मैमल्स क्या है, Mammalia इज द क्लास ना, तो इसकी दो सब क्लासेस होती हैं, ठीक है। एक होती है प्रोटोथीरिया, ठीक है, और एक होती है थीरिया। ओके, थीरिया की दो इंफ्रा क्लास होती हैं, एक होती है मेटाथीरिया, यहाँ पे अलग कलर से लिख देती हूं मैं, एक होती है मेटाथीरिया, ठीक है, एक होती है मेटाथीरिया। काफी तूफानी बोर्ड है ये, ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा, मेटाथीरिया और एक है यूथीरिया, ठीक है। अब समझेंगे बात को। मेटाथीरिया कौन से होते हैं? पाउच्ड एनिमल, जो क्या बनाते हैं? पाउच, ठीक। और यूथीरिया कौन होते हैं जो क्या बनाते हैं? प्लेसेंटा, ठीक है। प्लेसेंटा माँ और बीच के, माँ और बच्चे के बीच में एक टिश्यू बनता है जिसको आप प्लेसेंटा कहते हैं। इसका एग्जाम्पल आपको मैंने पढ़ाया था कैंगरू, ठीक है, और एक और एग्जाम्पल ओपोसम बताया था जिसका मिनिमम गैस्टेशन पीरियड होता है पूरे Animal Kingdom में। प्लेसेंटा में पूरे प्राइमेट्स आ सकते हैं, ठीक है। प्राइमेट्स वो होते हैं जो प्लेसेंटा बनाते हैं, ठीक है। We have chorio allantois placenta, पढ़ेंगे रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, आप देखेंगे ट्वेल्थ क्लास में। सो, ये क्लासेस हैं, ये है इसकी सब क्लास और वो है उनकी इंफ्रा क्लास, ठीक है। तो मेटाथीरिया पाउच वाले, यूथीरिया मतलब प्लेसेंटा वाले। तो ये क्लासिफिकेशन आपको समझ में आया। आगे बढ़े, कोई टेंशन परेशानी तो नहीं इसमें। तो प्रोटोथीरियंस, ऑर्निथोरिंकस, इसे आप डक बिल्ड प्लेटिपस कहते हैं, भयंकर इंपॉर्टेंट, बिल्लू भयंकर इंपॉर्टेंट है ये चीज, प्लीज ऑलवेज रिमेंबर दिस, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, मतलब मैं कहाँ लिख दूं तुम मुझे बताओ, सब बहुत भयंकर इंपॉर्टेंट है। Ornithorhynchus, duck billed platypus question आ चुका है। Tachyglossus, echidna, spiny anteaters, these are the egg laying mammal, please always remember this, ठीक है। मेटाथीरियंस ओवोविविपेरस हैं, क्यों है ये आपको समझ में आया ना, कैंगरू, ठीक है। यूथीरियंस विविपेरस ह्यूमंस हो गए, एप्स हो गए, चिंपैंजी हो गए, गोरिल्ला हो गए, ओरंगुटान हो गए, सब बच्चों को जन्म देते हैं, ठीक है। देखो कितना क्यूट है ना, भागे जा रहा है।
Now so these are the orders जो मैंने आपको बताया था लास्ट प्राइमेटा के अंदर ना, जैसे मैंने आपको एक ऑर्डर बताया था प्राइमेटा, ये देखिए लीमर, लीमर के अलावा इसमें सब कुछ आता है, ह्यूमंस आते हैं और गोरिल्ला आता है, चिंपैंजी आता है, बंदर आते हैं, सब इसी के अंदर आते हैं, ठीक है। शुरू करें। अब रिवीजन हो गया, इतना काफी था, इससे ज्यादा मैं अब रिवीजन नहीं करा सकती भैया, क्योंकि पूरा 36 मिनट मैंने पूरे मैमल ही पढ़ाया लास्ट क्लास में, ठीक है। शुरू करें NCERT बूटी। चलो भैया लो class mammalia पढ़ेंगे। They are found in variety of habitats, ठीक है। इसमें देखो NCERT में हाईलाइटर सिलेक्ट कर लें अपन लोग, कौन से कलर का करें, जैसा येलो येलो डर्टी फेलो भैया। तो they are found in everywhere, ठीक है। जैसे कि इसमें तो इनने बता दिया है कि कहाँ कहाँ रहता है, जैसे कि पोलर आइस, पोलर बियर कहाँ रहते हैं, पोलर आइस में, डेजर्ट्स में रहते हैं, ठीक है। अ, अ, जो है तो कैंगरू रैट डेजर्ट में रहता है, माउंटेन्स में रहते हैं, फॉरेस्ट में रहते हैं, ग्रासलैंड में रहते हैं, डार्क केव्स में रहते हैं, कुल मिला के सब जगह रहते हैं। इनको हम कॉस्मोपॉलिटन कहते हैं, ठीक है। Some of them have adapted to fly और लिव इन द वाटर, ठीक है। कुछ के पास ये एबिलिटी होती है कि पानी में भी रह सकते हैं, जैसे कि डॉल्फिन और वेल, ठीक है। The most unique mammalian characters is the present presence of the milk producing gland called as mammary gland. समझ में आई बात? इसीलिए आप इसको क्या कहते हो बच्चा लोग? मैमल्स, ठीक है। Why we are called as mammals? Because we have mammary glands, ठीक है। By which the young ones can nourished. इसकी वजह से जो इनके छोटे छोटे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चे रहते हैं वो फीड करते हैं, ठीक है। They have two pairs of limbs, ठीक है। We have two pairs of limbs, दो हाथ और दो पैर, ठीक है। ओके, जो काय के लिए काम आते हैं बताओ, हाथ का इस्तेमाल किसमें करते हो? लिखने में, पढ़ने में, पकड़ने में। पैरों का इस्तेमाल दौड़ने में, कूदने में, छलांग मारने में, लात मारने में करते हो कि नहीं करते हो, ठीक है। तो जो है दो लिम्स होते हैं, they are meant for the walking, running, climbing, burrowing, swimming, flying, ठीक है, इन सब चीजों में करते हैं। आगे बढ़े, द स्किन ऑफ, अब इस वाले पेज को मैं दूसरे से हाईलाइट करना चाहती हूँ, रेड से करते हैं अपन लोग, ठीक है। चलो, in the skin of mammal is unique possessing hairs, ठीक है। हम लोगों के पास हेयर्स पाए जाते हैं, है कि नहीं है? अब नहीं है तो वो तुम्हारे, तुमने हटवा दिए, बात अलग है, पर थे, ठीक है। एक्सटर्नल ईयर और पिन्ना आर प्रेजेंट। अभी तक आप लोगों ने कहीं पर भी ईयर पिन्ना के बारे में बात नहीं की थी। एव्स में अब सोचो किसी बर्ड में ऐसा ईयर पिन्ना लगा रहा है, कितना बुरा लगेगा, क्यों, ठीक है। तो इनके पास ईयर पिन्ना होते हैं, ठीक है। Different types of teeth present in the jaw, बताया था मैंने, थीकोडोंट, हेट्रोडोंट, डाइफायोडोंट, ठीक है। तो we have different types of teeth present in the jaw, Okay, heart is four chambered बेटा, हाँ, दो ऑरिकल दो वेंट्रिकल, दे आर होमियोथर्मस, ठीक है, ये बाहर के हिसाब से अपना टेम्परेचर कभी भी नहीं बदलते। कहां से शुरू हो गया? एव से। रेस्पिरेशन इज बाय लंग्स, पढ़ाया मैंने। How many lungs we have? We have two lungs, okay. Sexes are separate and fertilization is internal, ठीक है, मेल और फीमेल अलग होते हैं। We have well developed copulatory organ, so we can insert the copulatory organ into the female and easily deliver the sperm into the female. They are viviparous, ये बच्चों को जन्म देते हैं, पर few exceptions development is direct, ठीक है। फ्यू एक्सेप्शंस क्या है भैया? डक बिल्ड प्लैटिपस हो गया, मार्सुपियल्स हो गए, मार्सुपियल्स मतलब मैक्रोपस, कैंगरूज को कहते हैं, zoological name is Macropus, ठीक है। एग्जाम्पल है मैमल्स का, देखिए ओवीपेरस कौन कौन से होते हैं, दूसरे कलर से हाईलाइट कर लेती हूँ, कौन से ग्रीन ले लेती हूँ अभी मैं, ठीक है, थोड़ा सा जीवन में कलर होने चाहिए भैया। चलो, ओवीपेरस ऑर्निथोरिंकस प्लैटिपस, ठीक है। फर्ब्स एंड फिनिया, एक कार्टून आता है फिनियाज एंड फर्ब्स, उसमें रहता है ना जो एनिमल, वो वही है प्लैटिपस ही है। वीवीपेरस कौन है? वीवीपेरस में बहुत सारे आएंगे जैसे कि मैक्रोपस, पर ये इनके साथ थोड़ा सा कहानी अलग है, आपको समझ में आया। And, uh, Pteropus, flying fox, camelus, ठीक है, it is the camel, macaca, macaca monkey, Rattus rat, Canis familiaris is the zoological name of, uh, dog, Felis cat, Carnivora है इनका ऑर्डर, ठीक है। एलिफस, ठीक है, प्रोबोशिडिया जिनका सूंड होता है, एलिफेंट, एलिफस, इक्वस, इक्वस घोड़ा, Delphinus it is the dolphin, and Balaenoptera it is the blue whale, okay, Panthera tigris is the tiger, tiger, Panthera leo is the lion. सबसे ज्यादा लायन कहाँ मिलते हैं? बोले बोले बोले, दैट गुजरात, गिर, ठीक है। Silent distinguished feature of all the phyla under, uh, of the animal kingdom we have to study in the table number 4.2. तो अभी के लिए टेबल इसमें एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ, NCERT के लिए इतना काफी है। 4.2 टेबल जो है वो नेक्स्ट क्लास में एक्सप्लेन करूंगी, पर थोड़े से मैं आपको दिखा दूं। ये देखिए, ऑर्निथोरिंकस पहला है, मैक्रोपस, कंगारू, बैट और बेलेनोप्टेरा, ठीक है। क्या दिख रही है आपको बेलेनोप्टेरा? क्या पढ़ा था हम लोगों ने? देखो एग्जाम्पल में क्या बताया था बेलेनोप्टेरा, ये क्या दिख रही है आपको? ये ब्लू कलर की क्या दिख रही है? चोच वाली वेल। तो ये एग्जाम्पल है मैमल्स के, ठीक। आज हम लोगों ने फाइनली सही मायने में मैमल्स को निचोड़ लिया है, उसका एक्सट्रैक्ट निकालकर पी लिया है, घोट कर। अब एक भी सवाल आएगा तो मुझे नहीं लगता कि आपको नहीं बनेगा, आपको बनेगा, विश्वास रखिए, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। So I hope you learned and enjoyed the video. We have completed the all, uh, classes of the animal kingdom. Even we completed the animal kingdom, even we completed the one chapter of your NCERT और your biology class 11th. ठीक है, इसकी जो टेबल 4.2 है वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में रिवीजन के तौर पर समझाऊंगी। तो अपनी कुर्सियों की पेटियां बांध लीजिए क्योंकि नेक्स्ट क्लास से हम रिवीजन करेंगे इस पूरे चैप्टर का in 2 lectures only. So I hope you learn and enjoy the video. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए और लेक्चर्स को देखते रहिए। Thank you so much.